नमस्कार आप देख रहे हैं दी बॉस नियूज और मैं हूँ सर्फराज आलंग बिहार बिहार में आये दिन नए नए तरीके से अपराधी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं कई तरह के कारणामे अपराधियों के शामने आते हैं और इसी तरह का मामला राजधानी से सटे बी चलने से एक दुकांदार जखमी हो गया है तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं लोगों की भारी संख्या में भीर घटना अस्तर पर जुती हुई है अस्थाने के जो थानेदार है और पुलिस करमी है वो भी घटना अस्तर पर पहुँचकर मामले की जाच में जुती है कि बीच बाजार से भीर वाले जगहों से लोग अपराधी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं और पुलीस विवाग देखते ही रह गया और राइफल जो है सिपाही के हाथ से राइफल छीन कर अपराधी जो है गोली चलाना सुरू कर दिया जिससे एक गोली जो है एक दु घटना किस कारण होई है उसका खुलासा अब तक नहीं हो पाया है सिर्फ इतना बताया जा रहा है कि जो सिपाही थे जो सिपाही थे वो दवामहल के दुकान में तैनाथ थे और उसी दोलान जो है अग्यात अपराधी जो है वो आया और सिपाही के हाथ से रैफल छीन कर अं मौके पर पहुंची भारी संख्या में पुलीस बल मौके पर पहुंचकर मामले की जाच में जूट गई है हर एक दिश्टी कौन से जाच की जा रही है सिस्टी भी फोटेज भी खंगाला जा रहा है कि आखिरकार किस वजह से इस घटनाओं को अंजाम अपरादियों द्वारा कितने संख्या में एक अधियो आभे ती थी फारिंग भी कि act तो रांग क्या कुछ पहले कभी बात है या कुछ ने कुछ बात नाम क्या हुआ अब घटना के बाद इलाके में संसनी मची हुई है वही तस्बीरों में भी आप देख सकते हैं किस तरह से जो है लोग की भीर घटना अस्तर पर जुटी हुई है पुलीस भी मौके पर पहुँचकर मामले की जाच कर रही है और आगे जाच के बाद ही पता चल पाएगा कि ये घटना किस वज़े से हुई है किस कारण से ये घटना घटी है अपरादी इस तरह की घटना को क्यों अंजाम दि इसका खुलासा अभी तक नहीं हो पाया है